Hello friend, welcome to my channel. उम्मीद होगा आप सब अच्छे ही होंगे। चलिए आज बनाते हैं बनाना स्वीट डोसा, जो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है, साथ में काफ़ी फ़ायदेमंद भी है। और इसको ना काफ़ी देर भिगोने की झंझट है, ना खमीर उठाने की झंझट है, बहुत ही जल्दी बन जाता है। और साथ में यहाँ पे मैंने लाल मिर्ची की चट, चटनी बनाई है। चलिए डोसा के लिए देखिए क्या लेते हैं। यहाँ मैंने दो बनाना लिया है, पके हुए केले हैं, और मैंने यहाँ पे आधी कटोरी सूजी है, एक कटोरी चावल का आटा है, आधी कटोरी गेहूँ का आटा है, और आधा कप मैंने दही लिया है। पहले बनाना को कट करके दही के साथ ग्राइंड कर लेंगे। बनाना का पेस्ट बना लिया है। उसमें हम ऐड करेंगे जो मैंने आधा कटोरी सूजी लिया था वो, और साथ में एक कटोरी मैंने चावल का आटा लिया था, और आधा कटोरी यहाँ पे मैंने गेहूँ का आटा लिया है। इन सारी चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे बनाने के पेस्ट में। उसको लगातार चलाते हुए, एक ही डायरेक्शन में लगातार चलाते हुए उसको हम फेंट लेंगे। जितना अच्छे से फेंटेंगे ये अच्छा, इतना ही क्रिस्पी और फुले फुले बनेंगे। फेंटने के बाद यहाँ पे हम इसको दो मिनट तक रेस्ट होने के लिए रख देंगे, थोड़ा सेट हो जाए। ये देखिए सूजी की वजह से ये पानी काफ़ी एब्जॉर्ब कर लिया है, ठीक हो गया है काफ़ी। अब इसमें थोड़ा हम पानी ऐड कर देंगे, हल्का सा इसको पतला कर लेंगे हम, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है।
केले की वजह से इसमें थोड़ा हल्कापन, मीठापन भी आएगा। उसके बाद यहाँ पे मैं एक पैकेट यहाँ पे इनो इसमें ऐड कर दे रही हूँ, इनो का पैकेट। और साथ में थोड़ा पानी डाल करके इसको हम फिर हल्का सा फेंट लेंगे, ज़्यादा नहीं फेंटना है हमें। और यहाँ पे चलिए चटनी बनाते हैं, जिसके लिए मैंने हरी धनिया ली है, कुछ हरी धनिया है। यहाँ मैंने लाल मिर्ची का अचार लिया है, जो मार्केट में भी आसानी से मिल जाता है। और कुछ लहसुन की कलियाँ लिया है मैंने पहले से छिल करके, धनिया को कट करके लहसुन और लाल मिर्ची के साथ। सारी चीज़ों को थोड़ा सा नमक डालकर, नमक आप स्वाद अनुसार कम या अधिक डाल सकते हैं। और थोड़ा सा पानी ऐड करके हम लाल मिर्ची और हरी धनिया की चटनी बना लेंगे। देखिए मैं चटनी चटनी तैयार हो गई है। चलिए डोसा बनाते हैं, जिसके लिए यहाँ मैंने तवा गैस पर रख दिया है। और तवा बहुत ही हल्का गर्म चाहिए, बहुत हल्का गर्म चाहिए तवा। उसके बाद हम किसी भी कटोरी की सहायता से या कलछुल की सहायता से अंदर से बाहर की ओर ले जाते हुए उसको हल्के हाथों से उसको हम डोसा को अच्छे से फैला लेंगे। और एक साइड में होने पे हल्का सा उसको पलट करके दूसरी साइड में भी सेक लेंगे। इस स्टेज में गैस का फ्लेम बहुत ही लो करके रख करना है। अगर तवा थोड़ा सा भी गर्म लगे तो थोड़ा सा उस पर हल्का सा पानी छोड़ करके तवे का टेम्परेचर थोड़ा कम कर लेना है। और साइड में हल्का सा घी लगा करके इसको थोड़ा क्रिस्पी बना लेना है। ये देखिए, उसी तरह हम फिर यहाँ पे मैं थोड़ा सा घी लगा करके इसको अच्छे से चिकना कर ले रही हूँ। बहुत ही हल्का तवा गर्म होना चाहिए। फिर हल्का सा आप चाहें तो पानी छिड़क करके तवे का टेम्परेचर कम कर सकते हैं। फिर किसी भी कपड़े की सहायता से अच्छे से पोंछ लेंगे। फिर हम बैटर डालेंगे। फिर हम यहाँ पे पेस्ट डाल करके यहाँ डोसे का पेस्ट जो है बहुत ही हल्के हाथों से, हल्के, बहुत ही हल्के हाथों से यहाँ अंदर से बाहर की तरफ़ से ले जाएँगे। बहुत ही हल्के हाथों से करना है। गैस का फ्लेम लो करके करना है। और एक साइड में हल्का सा जब क्रिस्पी हो जाए तो ये अपने आप ही तवा से अलग हो जाता है। उस हर साइड में थोड़ा घी लगा करके हम दूसरे साइड में भी सेक लेंगे। फिर ऐसे ही सारे डोसे को हम जब भी लगे कि टेम्परेचर थोड़ा तवे का ज़्यादा गर्म है तो थोड़ा पानी छिड़क करके टेम्परेचर को नॉर्मल कर लेंगे। अंदर से बाहर की ओर जाते हुए हल्के हाथों से इसको हम थोड़ा थोड़ा पतला सा अच्छे से फैला लेंगे। यहाँ देखिए सारे डोसा को मैंने बना लिया है। ये काफ़ी क्रंची देखिए बने हुए हैं। आप इसके साथ लाल मिर्ची का अचार चटनी खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसे बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching. Good bye.